दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। दोस्तों मैंने जो डबल AAC block है उसके बिजनेस की भी बात की कि आपको बिजनेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए। दूसरी चीज़, इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है तो घर पे कंस्ट्रक्शन इससे करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए। तो उसी बीच हमें कमेंट्स भी आए और कईयों ने कॉल भी की, कईयों ने WhatsApp GROUP पे पूछा कि सर जब भी हम डबल AAC block यूज़ कर रहे हैं उनमें crack आ रहे हैं तो वो सही नहीं है हमारे लिए, उनकी मतलब लाइफ नहीं है, उनके सब मतलब वो सही नहीं है घर के लिए। तो आज उसी चीज़ को मैं क्लियर करूंगा, आज उस वही बताऊंगा कि किस वजह से आपके घर पे crack आ रहे हैं। क्योंकि डबल एसी ब्लैक ब्लॉक में जब आप काम करोगे तो कुछ ही रीज़न है, अगर वो करोगे तो उस वजह से crack आते हैं। तो आज वीडियो उसी पे हमारा कि हमें क्या चीज़ें करनी है कि डबल AAC block पे crack नहीं आए। और मैं सबको प्रेफर भी करूंगा कि डबल AAC block ही यूज़ करो, काफ़ी अच्छे हैं, स्ट्रेंथ अच्छी है, लाइफ अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, बस इसको मिस्त्री जो रहता है उसको करने का तरीका नहीं आ रहा। तो आज वही बात होगी। कंप्लीट वीडियो देखना, काफ़ी अच्छी वीडियो, अगर पसंद आएगी तो लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ क्या है, देखो मेन जो गलती की जाती है, क्या की जाती है, जब भी आप डबल AAC block लाते हो उनकी बनने की तारीख चेक करो कि वो बने कब है। मतलब अगर आप यूज़ करते हो तीन चार दिन पुराना डबल AAC block यूज़ करते हो तो उससे क्या होता है, ड्राई श्रिंकेज होती है दीवार में। अगर वो यूज़ कर लिया आपने जैसे आए तो उससे crack पड़ने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो हमेशा ध्यान रखना है जब भी आप डबल AAC block लाओ तो वो पुराने होने चाहिए, हफ्ता एक पुराने होने चाहिए। और उनको रखो कैसे, मतलब एक स्टैगिंग करनी है, नीचे कम से कम पाँच तीन चार इंच ज़्यादा उससे हो पॉसिबल हो, एक फुट रखो नीचे, एक फुट ज़मीन से ऊंचे पे आपको डबल AAC block रखने। कभी भी ऐसे बिखेर नहीं देने जहाँ नीचे ज़मीन पे मत रख देना, क्योंकि क्या होता है डबल AAC block मॉइस्चर जल्दी सोखते हैं, मतलब नीचे का जब नए नए बने होते हैं तो वही चीज़ है, जब वो मॉइस्चर सोख लेंगे तो उसमें बाद में ड्राई श्रिंकेज होती है, वो सुकड़ते हैं, तो उस चीज़ से crack आते हैं। ये पहली मिस्टेक की जाती है जिसकी वजह से crack आते हैं। क्या है, पुराने यूज़ किए जाते हैं, मतलब जो जब तभी बने बहत्तर घंटे में जो बना रहता है ना उसको अगर यूज़ कर दोगे और थोड़ी देर में वो श्रिंक हो जाएगा, तो ये गलती नहीं करनी है।
अगली चीज़ क्या करनी है, जब भी आप डबल AAC block लगाओ मतलब छः लेयर उसकी डालनी है, मतलब छः नग ही यूज़ करने हैं, पाँच या छः, उससे ज़्यादा उसमें नहीं करने हैं। जब वो यूज़ हो गए उसमें एक बैंड प्रोवाइड करना है, सिल लेवल पे भी करो, लिंटर लेवल पे भी। सामने आप देख रहे हो उसका विजुअल भी देखो, हमने कंक्रीट का भले पीसीसी डालो, आठ एम एम का सरिया डाल दो उसमें, लेकिन उसमें यूज़ करो, मतलब बैंड डालना ही डालना है। अगर एकदम तीन मीटर या दो मीटर हाइट पे कर दी, एक ही दिन में कर दी और उसमें कोई बैंड प्रोवाइड नहीं किया जो सिल लेवल पे बीम, तो उससे भी crack आते हैं। तो ऐसा करना है, नीचे भी आपको सिल लेवल पे भी प्रोवाइड करना है, ऊपर भी करना है। और एक दिन में कितने लेयर डालनी है, सिक्स ब्लॉक की ही लेयर डालनी है, ये हमेशा ध्यान रखना है, इस कारण से भी crack आते हैं।
और एक चीज़ और ध्यान रखना इसी के साथ, जब भी आप करो डबल AAC block को वर्क करो तो जो लेंथ होगी, मतलब अगर वॉल भी है कॉलम के बीच मतलब 4.5 मीटर ही होना चाहिए, मतलब उससे ज़्यादा अगर करें तो वर्टिकल स्टिफनर होता है जो कॉलम रहता है हमारा, वो प्रोवाइड करना पड़ेगा। जैसे हमने बैंड हॉरिजॉन्टली प्रोवाइड किया वैसे वर्टिकली प्रोवाइड करना पड़ता है, क्योंकि कंट्रोल जॉइंट हो गया, अगर कंट्रोल या एक्सपेंशन जॉइंट नहीं दोगे बाद में जो गर्मी आएंगे सर्दी आएंगे वो श्रिंक होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा, उससे क्या है crack आते हैं। तो हमेशा ध्यान देना है, छः लेयर करनी है, ऊपर बैंड प्रोवाइड कर देना है, फिर ऊपर करो और एक दिन में छः ही लेयर करो, ठीक है। ये हो गया। अगली जो गलती की जाती है वो मैं आपको थियोरेटिकल थोड़ा समझाता हूँ, आपको बना के सुनाता हूँ, ऐसे समझ नहीं आएगा।
देखो अभी क्या करते हैं, पहले एक दीवार बना लेते हैं। मेरा पेन भी वैसा ही है थोड़ा। ये दीवार आ गई हमारी, मतलब ये ब्लॉक शो कर देते हैं। ये हमने दीवार बना दी और ये बना दिया बीम ऊपर, ये हमारा बीम आ गया, नीचे ऊपर हमारा बीम रहेगा जो भी रहेगा। तो इसमें क्या करते हैं, जब भी दीवार बनाते हैं नीचे तो प्रॉपर तो नहीं है कि पूरे डिस्टेंस पे हो हमारे ब्लॉक पूरे फिट आ जाएं ऊपर तक, तो ऊपर थोड़ी थोड़ी जगह बच जाती है, कभी कहीं जगह पूरा ऊपर हो जाता है, कहीं जगह नीचे बच जाती है। तो उसी कारण क्या होता है, जब उसमें क्या होता है पॉइंट लोड बन जाता है। वो यहाँ अगर यहाँ टच हो गया, यहाँ तो ठीक है, यहाँ क्या होगा, यहाँ सिर्फ पॉइंट लोड हो जाएगा। तो हमेशा क्या करना है, जब भी आप प्रोवाइड करो ब्लॉक, यहां तो नीचे से ही ऐसे लेके चलो कि आपकी फुल पैकिंग आ जाए। वैसे तो पॉसिबल नहीं है इतना कि नीचे से लेके चलें तो फुल पैकिंग आ जाए, लेकिन आपको हमेशा पैकिंग फुल करनी है। उसमें आ, मतलब अगर पॉसिबल है तो कंक्रीट का माल डाल दो या उसमें शॉर्टक्रीट का माल डाल दो, तो हमेशा फुल पैकिंग होनी चाहिए कि बीम का load as a work UDL work करे, मतलब टोटल ट्रांसफर हो और पूरी दीवार उसको ट्रांसफर करे नीचे। अगर वो थोड़ा सा भी एक जगह से होगा, वहां लोड ज्यादा पड़ेगा तो वहां से crack आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो हमेशा ध्यान देना है कि आपकी बीम और दीवार की जगह फिल होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट चीज इधर ही बात कर दूंगा मैं, आप जब भी इस पे प्लास्टर करो तो जब एक दिन दीवार बन जाती है उसको दो दिन रहने दो ऐसे ऐसे ही, उसके बाद प्लास्टर करो और वो ज्यादा मोटा नहीं होना चाहिए, दस एम एम करो कोई दिक्कत नहीं है, इसमें ज्यादा इतनी प्लास्टर की जरूरत नहीं होती है, दस एम एम कर दो, उसके बाद उसको रहने दो चौदह दिन तक, उसके बाद पुट्टी करो। ये नहीं जैसे प्लास्टर किया उसके बाद हम उसके ऊपर पुट्टी कर देंगे, तो पुट्टी करने से उसमें crack आ सकते हैं। तो ये चीज भी आपको ध्यान देनी है। और एक मस्ट चीज देखनी है, लोगों को पता नहीं है, क्यूरिंग इसकी कभी नहीं करनी है आपको। जो ब्लॉक रहते हैं उनकी क्यूरिंग आपको कभी नहीं करनी है। जैसे दीवार हुई लोग क्यूरिंग करते हैं, क्यूरिंग मत करो भाई। आपको क्यूरिंग किसकी करनी होती है, प्लास्टर की, सिर्फ जो उसमें प्लास्टर है, सीमेंट को पानी चाहिए हाइड्रेशन के लिए और किसी चीज को नहीं चाहिए होता है। तो इसलिए आपको ब्लॉक डबल AAC block को ना तो पहले जब जैसे ईंट को डुबोते हैं, मतलब पानी में डुबो के रखते हैं फिर उसको यूज करते हैं, और यही लोगों ने सोचा डबल AAC block को भी डुबोते हैं कुछ लोग और वो मॉइस्चर ले लेता है, बाद में श्रिंक होता है और crack आ जाते हैं। ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है, कभी भी उसको डुबोना नहीं है। नेक्स्ट चीज़, एक और चीज़ आपको रखनी है, जो फाइन सैंड होती है, पतली सैंड और जिसमें मिट्टी हो, वो आपको कभी नहीं यूज करनी है। उसकी वजह से भी क्या होता है, crack आते हैं दीवार पे। ये हो गया। नेक्स्ट चीज क्या है, अगर सी जो मोटार बनाते हो उसमें वाटर रेशियो ज़्यादा रखोगे, वो ज़्यादा मत रखो, उसमें प्रॉपर वाटर रेशियो रखो तो उससे भी crack नहीं आएंगे। एक चीज़ और गलती की जाती है, जब ब्लॉक मतलब ये रखा, ये नीचे हम माल डालते हैं फिर उसके ऊपर ब्लॉक जोड़ते हैं ना, तो इसमें भी पॉसिबल हो ज़्यादा मोटार यूज़ नहीं करो, अगर पॉसिबल हो तो केमिकल यूज़ करो। इसके लिए केमिकल सस्ता भी पड़ेगा, कोई महंगा नहीं पड़ता इतना, केमिकल यूज़ करो, मोटार मत करो। अगर मोटार करनी है तो थोड़ा पतला सा लेयर उसमें डालो, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो ये कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी होती हैं जिससे उसमें crack नहीं आते। एक और चीज मैं आपको दिखाती हूँ कि जब भी आप करो तो एक चीज ध्यान रखना, एक इसी में बता दूं मैं आपको, जैसे हमने यहाँ मैंने कहा था ये हमने सिक्स लेयर डाल दिए, मतलब बारह सौ तक बना दी, बारह सौ एम एम। उसके ऊपर मैंने बैंड प्रोवाइड करने को कहा था आपको, ये बैंड हमने उसका कंक्रीट का कर दिया one ratio two ratio four plus two नग ऑफ एट एम एम स्टील, जो इधर हमने ऐसे सरिये डाल देना है, उसको भर देना है, और कितने चार इंच रखो इसको, कोई दिक्कत नहीं है, सौ एम एम, ठीक है। तो जब इसमें प्लास्टर करोगे तो इसमें आपको वायर मैश लगानी है, ये याद रखना, चिकन मैश जो आती है इसमें जो तीन इंच ऊपर चढ़ी होनी चाहिए, तीन इंच दीवार पे, फिर उसके ऊपर प्लास्टर करना है। प्लास्टर ऐसे ही कर दोगे तो crack आ जाएंगे, ये हमेशा ध्यान रखना।
एक चीज़ और ध्यान रखना, जब भी मतलब जैसे जॉइंट बनाओगे ग्रूव बनेगा बीच में, उसमें ग्रूव ज़्यादा रखना, दस एम एम ज़्यादा ही रखना, तो उससे क्या होगा, प्लास्टर को चिपकने के लिए जगह मिलती है। तो हमेशा ये चीज़ ध्यान देनी है आपको कि जब भी ग्रूव रखो बड़ा रखो, क्योंकि जब प्लास्टर करोगे अच्छे से जॉइंट बन जाएगा डबल ए सी ब्लॉक और उसमें। और इसको मैं प्रेफर करता हूँ आपको यूज़ करो, इसमें कुछ ख़राब चीज़ नहीं है। एक तो ये सस्ता पड़ता है आपको, दूसरा इसकी लाइफ अच्छी है, स्ट्रेंथ अच्छी है, आपकी बिल्डिंग पे कम लोड पड़ेगा तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर डबल स्टोरी का मतलब डुप्लेक्स है आपका, ठीक है, वो पकड़ के चलो, तो जब आप उसमें जब कॉलम डिज़ाइन होते हैं, बीम डिज़ाइन होते हैं, तो हम ब्रिक लोड भी ऊपर लेके चलते हैं कि उसके बाद ब्रिक का लोड भी आएगा, तो उसकी वजह से हमें कॉलम का साइज़ बड़ा करना पड़ता है, बीम का साइज़ बड़ा करना पड़ता है। अगर आप डबल ए सी ब्लॉक यूज़ करते हो, एक तो वो सस्ते पड़ेंगे आपको, दूसरा उसमें उसका डेड लोड बहुत ज़्यादा कम होता है। बहुत कंपैरिजन करूँ तो काफ़ी ज़्यादा कम पड़ता है, मतलब दो गुना ब्रिक का अगर पड़ेगा, हम अगर तेरह ब्रिक लेके चलें और एक ब्लॉक लेके चलें, उसका ब्लॉक का चौदह के जी होगा, ब्रिक हमारी हो जाएगी कोई तीस के जी तक पहुंच जाता है वेट। तो वो चीज़ आपको दिमाग में रख के चलनी है कि इससे आपका खर्चा भी कम होगा स्ट्रक्चर का, और ऐसे भी ब्लॉक लगाने में जो मिस्त्री लगेगा वो भी आपको अच्छा लगेगा। और एक चीज़ ध्यान देना, जब डबल ए सी ब्लॉक लो तो ग्रेड आते हैं उसमें, ग्रेड के हिसाब से। तो अगर आप second grade third grade use करते हो तो उससे भी crack आते हैं, क्योंकि उसको अच्छे से पकाया नहीं जाता, उसको स्टीम में ऑटोक्लेव नहीं किया जाता है, तो उससे crack आने के चांसेस होते हैं। तो हमेशा जब भी आप ब्लॉक लो तो एक तो उसकी जो स्पेसिफिकेशन देता है, कोटेशन देता है जो आपका वेंडर होगा, देने वाला होगा, तो उसमें पढ़ लो कि उसकी स्ट्रेंथ प्रॉपर वे से है, मेंशन है नहीं है, जहाँ जो इसकी लाइफ पीरियड कितनी है, सब चीज़ें उसमें मेंशन की हुई होती हैं। आप वही चीज़ आपको देख के हमेशा लेनी है। और जो चीज़ें मैंने आपको बताई, अगर आप ये फॉलो करते हो, पहले हमारी हो गई जैसे कि उसमें जो एज होनी चाहिए यूज़ करने की वो इतने दिन होनी चाहिए, उसको रखने का हमें तो एक कम से कम एक फुट ऊपर रखना होना। दूसरी चीज़ जो बीम के नीचे जगह बचती है उसको पैकिंग डाल देनी है, और एक दिन में हमने छः दर लड़ डालने हैं जिससे ऊपर बैंड डालना है, और जहाँ क्यूरिंग इसकी नहीं करनी है। ये बेसिक चीज़ें आप फॉलो करोगे तो गारंटी आपके जो डबल ए सी ब्लॉक हो उसमें crack नहीं आएगा। अगर इसके रिलेटेड कोई भी क्वेरी जाती है आप कमेंट करो, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। और मैंने WhatsApp के ग्रुप का लिंक भी दिया है डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम का लिंक है, आप जाके क्लिक करो, आप वहाँ पे जाओ, काफ़ी सारे साइट इंजीनियर हैं, उनसे बात करो, आपका काफ़ी नॉलेज उसमें गेन होगा। Thank you guys.